Hello everyone, welcome to my youtube channel world of Vicky Suman. मैं हूँ सुमन। जैसा कि अभी आपने देखा फ्रेंड्स, मैं आज आपके साथ Chole Bhature की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। बिल्कुल स्वादिष्ट छोले और फुले फुले Soft Bhature किस तरीके से बनाए जाते हैं आज मैं आपको सिखाने जा रही हूँ। तो चलिए देख लेते हैं भटूरे बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए। सबसे पहले मैं यहाँ ले रही हूँ मैदा, दही। दही से भटूरे बहुत सॉफ्ट बनते हैं फ्रेंड्स। नमक, रिफाइंड ऑयल, गुनगुना पानी। अब मैं आपको भटूरे का डो बना के दिखाती हूँ फ्रेंड्स। इसके लिए मैंने यहाँ पे मैदा ले लिया है। अब मैं डाल रही हूँ इसमें नमक। नमक आप स्वाद के अनुसार लें। अब अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें नमक को। अब इस तरीके से बीच में हमें गड्ढा बना लेना है और सबसे पहले इसमें डालना है रिफाइंड ऑयल। रिफाइंड ऑयल मैं यहाँ पे एक चम्मच ले रही हूँ। अब इसी में हमें ऐड करना है दही। दही मैं यहाँ पे हाफ कप ले रही हूँ। अब इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना फ्रेंड्स। इससे भटूरे बहुत ही सॉफ्ट और बहुत खास्ता बन के तैयार होता है फ्रेंड्स। अब अच्छे से हमें मिक्स करना है। बिल्कुल सारे मैदे में रिफाइंड और दही मिक्स हो जाना चाहिए। ये देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से मिक्स हो चुका है। ये देखिए किस तरीके का ये है। बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी कर लेना है। अब मैं इसमें धीरे-धीरे पानी ऐड करूँगी और अच्छे से आटा जैसे गूना जाता है वैसे गून लूँगी। आटा गूंदने के लिए मैंने यहाँ पे गुनगुना पानी लिया है ताकि भटूरे बहुत ही अच्छे सॉफ्ट बने। पानी हमें एक बार नहीं डालना है फ्रेंड्स, थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालें ताकि भटूरा जो है वो हमारा सॉफ्ट बने और गीला ना हो आटा। अगर आटा गीला हो गया फ्रेंड्स तो भटूरे अच्छे से फूल नहीं पाएँगे, इसीलिए हमें थोड़ा-थोड़ा पानी लेकर आटा गूंद लेना है।
ये देखिए फ्रेंड्स, आटा गूंद कर तैयार हो चुका है। जिस तरीके से आप रोटी का आटा गूंदती हैं, बस वैसे ही गूंदना है आपको। गीला भी नहीं होना चाहिए और टाइट भी नहीं होना चाहिए। बस इस तरीके का कि आप उंगली डालें तो बहुत आसानी से ईज़िली सॉफ्ट एकदम चला जाए। बस ऐसा ही आटा गूंद कर तैयार कर लेना है आपको। अब मैं इस आटे को रेस्ट करने के लिए छोड़ दूँगी फ्रेंड्स। मैं यहाँ पे इस आटे को टिफ़िन में रख रही हूँ और ढक्कन बंद करके चार पाँच घंटे के लिए इसे रेस्ट करने दे रही हूँ ताकि भटूरे बहुत अच्छे सॉफ्ट बने। अब मैं आपको छोला बनाना दिखा रही हूँ फ्रेंड्स। छोला बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कुकर ले लिया है। छोले को पहले बॉईल करना होता है। ये काबली चना है फ्रेंड्स, आप देख सकती हैं। बिल्कुल फ्रेश है काबली चना। मैंने यहाँ पे पतंजलि ब्रांड का काबली चना लिया है। इसे अब मैं कुकर में डाल रही हूँ। इसके बाद हमें ऐड करना है स्वाद के अनुसार नमक। अब मैं ऐड कर रही हूँ हल्दी पाउडर। इसके बाद मैं डाल रही हूँ पानी। पानी हमें छोले के ऊपर तक लेना है। इस तरीके से हिलाकर मिक्स कर लें सभी चीज़ों को। और कुकर का ढक्कन बंद कर दें फ्रेंड्स। और हाई फ्लेम पे दो सीटी लगा लें। ये देखिए फ्रेंड्स, सीटी आ चुकी है, कुकर मेरा ठंडा हो चुका है। अब मैं इसे ओपन करके दिखा रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड, छोले अच्छे से बॉईल हो चुके हैं। मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, कितने अच्छे से छोले प्रेस हो जा रहे हैं। पतंजलि के छोले बहुत जल्दी से बॉईल हो जाते हैं फ्रेंड्स। इसके बाद छोला बनाने के लिए मैंने कढ़ाई ले लिया है। कढ़ाई में सबसे पहले ऐड कर रही हूँ सरसों का तेल। तेल आप अपने छोले की क्वांटिटी के अनुसार लें। अब मैं डाल रही हूँ लाल मिर्च, तेज़पत्र। अब इन दोनों को हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है ताकि तेल में सूखी लाल मिर्च और तेज़पत्र का फ्लेवर अच्छे से आ जाए। ये अच्छे से भुन चुका है फ्रेंड्स, तो मैं इसे साइड कर लेती हूँ ताकि जब प्याज भुने तो ये क्रश ना हो। मैं इसे कुकर में ही डाल लेती हूँ। इसके बाद मैं ले रही हूँ हींग। हींग बस चुटकी भर ही लेना है। इसे थोड़ी देर तक फ्राई करना है। हींग जब अच्छे से पक जाए तो इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। छोले या फिर मटर कुछ भी आप बनाएं तो उसमें हींग ज़रूर ऐड करें फ्रेंड्स। अब मैं ऐड कर रही हूँ स्लाइस किए हुए प्याज। प्याज को मैंने एकदम बारीक स्लाइस किया है फ्रेंड्स, आप देख सकती हैं पतले स्लाइसेस हैं।
पतले स्लाइस किए हुए प्याज बहुत जल्दी से गल जाते हैं और ग्रेवी अच्छी बनती है, इसीलिए आपको भी एकदम पतले स्लाइस किए हुए प्याज लेने हैं। और प्याज को इसी तरीके से भुनते रहना है फ्रेंड्स आपको। ये देखिए फ्रेंड्स, थोड़ा क्रश करते हुए भुनेंगे तो ये गल जाएगा अच्छे से। जब तक मेरा प्याज भुन रहा है, मैं अदरक और लहसुन का पेस्ट बना लेती हूँ। आप अदरक और लहसुन की क्वांटिटी देख चुके हैं फ्रेंड्स, इसे फाइन पेस्ट बना लेना है आपको मिक्सर ग्राइंडर में। और प्याज भी हमारा गल रहा है फ्रेंड्स, आप देख सकती हैं। प्याज को एकदम अच्छे से क्रश करके बारीक कर लेना है ताकि ग्रेवी में अच्छा टेस्ट आए। अब प्याज भुन चुका है तो मैं इसमें अदरक लहसुन का जो पेस्ट बनाई थी वो डाल रही हूँ। अब इस अदरक लहसुन का कच्चा फ्लेवर निकलने तक इसे भी अच्छे से भून लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, अदरक लहसुन और प्याज कितने अच्छे से गल गया है। अब भुन चुका है फ्रेंड्स। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ मसाले। मसालों में मैंने लिया है लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, दालचीनी, इलायची और लौंग। इन सभी को मैंने पेस्ट बना लिया है। मसालों का मैंने यहाँ पे पेस्ट पानी में घोल कर तैयार किया है फ्रेंड्स। इससे मसाले जलते नहीं हैं और बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। अगर आप डायरेक्टली कढ़ाई में मसाले डालेंगी तो वो जल सकता है, इसीलिए आप थोड़ा सा पानी ऐड करके उसमें मसाले को घोल लें तो बहुत ही अच्छा रहेगा। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हल्दी पाउडर। मैंने छोले में भी हल्दी पाउडर ऐड किए हैं, इसलिए बिल्कुल थोड़ा सा डालूँगी मैं। अब मैं डाल रही हूँ नमक। नमक भी मैंने छोले में पहले ऐड किया था, इसलिए ये भी थोड़ा सा डालना है और मसाले को अच्छे से फ्राई करना है हमें। ये देखिए फ्रेंड्स, थोड़ी देर हो चुका है, मसाला अच्छे से फ्राई हो गया है। आप कलर देख ही सकती हैं मसाले का, बिल्कुल बारीक हो गया है। प्याज, लहसुन, अदरक, मसाले सब कुछ अच्छे से भुन चुके हैं। कलर भी अच्छे से चेंज हो चुका है मसालों का। और आपको दिख ही रहा होगा फ्रेंड्स कि मसाले अच्छे से भुन चुके हैं। तो अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी अपने बॉईल किए हुए छोले। ये देखिए फ्रेंड्स, छोले डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें। अब हमें ढककर पाँच से सात मिनट तक इसे पका लेना है ताकि छोले मसालों को अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले। ये देखिए फ्रेंड्स, पाँच से सात मिनट मुझे हो चुके हैं पकाते हुए छोलों को। तो आप देख सकती हैं ग्रेवी बहुत गाढ़ी हो चुकी है। बस मुझे इसी तरह की ग्रेवी चाहिए क्योंकि मैं भटूरे के साथ खाने वाली हूँ छोला, तो थोड़ी सी ग्रेवी अच्छी लगेगी। और ग्रेवी को और ज़्यादा थोड़ा सा थिक बनाने के लिए मैं थोड़े से चने को इस तरीके से क्रश कर ले रही हूँ ताकि छोला का स्वाद थोड़ा सा और बढ़ जाए और ग्रेवी काफ़ी थिक हो जाए।
ये देखिए फ्रेंड्स, कितना सुंदर दिख रहा है छोला और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। बस बन के तैयार है हमारा छोला। और अब मैं आपको बताऊंगी भटूरे बनाना किस तरीके से है। तो भटूरे तलने के लिए मैंने यहाँ पे लोहे की कढ़ाई ली है। लोहे की कढ़ाई तलने के बाद बहुत जल जाती है, तो इसे साफ़ किस तरीके से करना है इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया है। तो उस वीडियो का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से जाकर चेक कर सकती हैं। तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ रिफाइंड ऑयल। रिफाइंड ऑयल हमें ज़्यादा यूज़ करना है फ्रेंड्स, क्योंकि भटूरे तलने के लिए बहुत सारे तेल की ज़रूरत पड़ती है, तभी भटूरे अच्छे से फुले फुले बनते हैं। तो अब कढ़ाई को अच्छे से हिट कर लेना है तेल को। और अब मैं अपना डो दिखाती हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से चार पाँच घंटे फूल चुका है मेरा डो। और इस तरीके से आपको अच्छे से इसे फिर से मिक्स कर लेना है हाथों की हेल्प से। ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल चिकना कर लेना है इस तरीके से। अब मैं इसकी लोई तोड़ कर दिखा रही हूँ आपको। इस तरीके से रोटी की जितनी लोई आप लेते हैं बस उसी तरीके की लोई आपको बना लेनी है। और इसी तरीके से मैं सारी लोई को बना चुकी हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए, अब इन सबको हथेलियों पे अच्छे से रब करते हुए एक लोई का अच्छा शेप दे देना है। बिल्कुल चिकना होना चाहिए लोई, कहीं से फटी हुई नहीं होनी चाहिए। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हथेलियों की हेल्प से आपको बना लेना है। बस इसी तरीके से सारे लोइयों को आपको चिकना करके रख लेना है फ्रेंड्स। मैं यहाँ पे ऑयल का एक प्लास्टिक ली हूँ, जो कि पाउच आता है ना ऑयल का, उसे कट करके मैं उसे ली हूँ ताकि उस पर जो भी ऑयल लगा हुआ हो वो लोई में अच्छे से लग जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, सारी लोइयाँ तैयार हो चुकी है। अब मैं इसमें अच्छे से ऑयल लगा लूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, सारी लोइयों में मैंने अच्छे से ऑयलिंग कर ली है। अब मैं जहाँ बेलने जा रही हूँ उस पर भी ऑयल लगा लेती हूँ और बेलन पे भी थोड़ा सा ऑयल लगा लेती हूँ। अब मैं आपको बेल कर दिखाऊंगी। थोड़ा सा इस तरीके से प्रेस कर लेना है पहले आपको और अच्छे से बेल लेना है। ना ही मोटा होना चाहिए भटूरा, ना ही पतला। अगर पतला हो गया तो वो फूलेगा नहीं, मोटा हो जाएगा तो वो पकेगा नहीं, इसलिए बिल्कुल मीडियम साइज़ में आपको बनाना है फ्रेंड्स। इस तरीके से किनारों को हाथ हथेली की उंगलियों की हेल्प से अच्छे से दबा दबा के पतला कर लेना है आपको, या फिर आप बेलन की हेल्प से भी बेल बेल कर पतला कर सकती हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से राउंड शेप में बना लेना है।
अब दूसरा वाला भी मैं आपको इसी तरीके से बेल कर दिखा रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये भी अच्छे से बेल चुकी हूँ मैं। बस इसी तरीके से आपको बेल लेना है। अब कढ़ाई अच्छे से हिट हो चुकी है, ऑयल बहुत गर्म होना चाहिए तभी भटूरा अच्छे से फूलेगा। अब इस तरीके से आपको डाल देना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, बस भटूरा बनकर तैयार है। अच्छे से फूल गया भटूरा। कितना सुंदर कलर आया है फ्रेंड्स, आप देख ही सकती हैं भटूरे का। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही सुंदर दिख रहा है भटूरा। अब और एक तल के दिखा रही हूँ मैं आपको। इस तरीके से थोड़ा सा प्रेस करके आपको फुला लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, सारे भटूरे बहुत अच्छे से फूल जाएंगे इस ट्रिक से भटूरा बनाने पे, और बहुत सॉफ्ट होते हैं खाने में भी। अगर आपको मेरे Chole Bhature बनाने की रेसिपी अच्छी लगी हो फ्रेंड्स, तो मेरे वीडियो को लाइक कर दें, मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर लें ताकि मैं जो भी इसी तरह की वीडियोस बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और अपने फैमिली और friends के बीच मेरे वीडियो को शेयर भी करें फ्रेंड्स। तो अब मैं इसकी प्लेटिंग करके दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए फ्रेंड्स, फुले फुले भटूरे और टेस्टी छोला कितना सुंदर दिख रहा है, बस देखते ही मुंह में पानी आ जाए। अब मैं ले रही हूँ थोड़े से कटे हुए प्याज, जिसके साथ Chole Bhature खाने में मज़ा ही आ जाता है। आप भी मेरी रेसिपी से Chole Bhature बनाएं, खाएं और बताएं मुझे कमेंट करके कि कैसा लगा आपको। Thanks for watching.